हेलो फ्यूचर डॉक्टर्स, हम सब neet 2021 के रिजल्ट का वेट कर रहे हैं और I hope के रिजल्ट जल्दी ही आ जाएगा। लेकिन इससे पहले एनटीए neet 2021 की ऑफिशियल आंसर की रिलीज करेगा, फिर उसके बाद रिजल्ट आएगा। लेकिन आप सबने अभी तक वेरियस कोचिंग इंस्टीट्यूट की आंसर की के अकॉर्डिंग अपने मार्क्स तो कैलकुलेट कर लिए होंगे। देखो, अब अगर बात की जाए कोचिंग इंस्टीट्यूट की आंसर की की और एनटीए की ऑफिशियल आंसर की की, तो इसमें ये मान के चलो 5 टू 10 मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है। और ये कोई नई बात नहीं है, हर साल ऐसा होता आया है। मान लीजिए किसी स्टूडेंट के किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के अकॉर्डिंग 600 मार्क्स बन रहे हैं, तो आप ये मान के चलो ये स्टूडेंट 610 तक भी जा सकता है और हो सकता है थोड़े बहुत कम होकर के 590 भी चले जाए, लेकिन ये डिपेंड करेगा एनटीए की ऑफिशियल आंसर की पे, ठीक है। तो अब देखो, आपने मार्क्स कैलकुलेट कर लिए, लेकिन सब स्टूडेंट्स रिजल्ट से पहले ये जानना चाहते हैं कि मेरे मार्क्स के अकॉर्डिंग मेरे 600 है, 640 है या 580 है, 550 है, 530 है, इस पे मेरी क्या रैंक हो सकती है। तो neet 2021 में आपकी क्या रैंक आ सकती है? तो neet 2020 का एनालिसिस करते हुए मैंने आपके लिए Rank vs marks की एक लिस्ट बनाई है जो मैं आपके साथ अभी डिस्कस करूंगा और उससे आपको आइडिया आ जाएगा कि आपकी रैंक कितनी आ सकती है। जैसे मान लीजिए मैं बोलता हूं कि 600 मार्क्स पे इस बार अराउंड 8000 रैंक आ सकती है, तो इसमें देखो मैक्सिमम 3 टू 4 मार्क्स का डिफरेंस आ सकता है, यानी 8000 रैंक आपकी ये मान लीजिए 603 या 604 पे आ सकती है या 597, 598 तक भी आ सकती है। तो 3-4 मार्क्स का डिफरेंस आप मान के चलेंगे, बाकी आपको ऑलमोस्ट रिजल्ट सेम ही मिलने वाला है। तो अब हम देखेंगे कि neet 2021 में आपकी क्या रैंक आ सकती है। देखो, पहले ही हम एनालिसिस कर चुके हैं कि neet 2021 का पेपर 2020 के कंपैरिजन में लेंथी था और अच्छे लेवल का था, इसलिए इस बार यानी neet 2021 में कम मार्क्स पे अच्छी रैंक आएगी। अब ये डिफरेंस कितना आ सकता है तो यहां पे हम कंपेयर करेंगे। देखो, आपके सामने टेबल बना हुआ है जिसमें फर्स्ट कॉलम में रैंक लिखी गई है, सेकंड कॉलम में 2020 के एक्सपेक्टेड मार्क्स लिखे हुए हैं और थर्ड कॉलम में ये लिखा है कि गिवन रैंक पे लास्ट ईयर यानी neet 2020 में कितना स्कोर था। तो देखो भाई, यहां पे सबसे पहले फर्स्ट रैंक और सेकंड रैंक कितने मार्क्स पे थी लास्ट ईयर? 720 पे थी। तो इस बार कितने मार्क्स पे आ सकती है? मेरे अकॉर्डिंग 715 प्लस पे इस बार फर्स्ट या सेकंड रैंक आ सकती है, यानी 715 पे भी आ सकती है, 716 भी हो सकते हैं और हो सकता है किसी स्टूडेंट का स्कोर इस बार भी 720 आ जाए।
नेक्स्ट इसके बाद 2 टू 6 लास्ट ईयर 715 पे थी, इस बार 712 पे आ सकती है। फिर इसके बाद नेक्स्ट है टॉप 10 में, टॉप 10 में रैंक लाने के लिए neet 2021 में आपका स्कोर कितना होना चाहिए, 710 होना चाहिए, जो लास्ट ईयर भी कितना था, 710 था। फिर इसके बाद टॉप 44 में रैंक लाने के लिए आपका स्कोर 702 होना चाहिए, जो कि लास्ट ईयर कितना था, 705 था। अब कुछ स्टूडेंट्स के माइंड में ये आ रहा होगा, सर आपने टॉप 50 के लिए तो बताया ही नहीं। देखो मैं अलग से बता देता हूं, क्योंकि देखो सब, हम सब अच्छी तरह जानते हैं इंडिया का टॉप कॉलेज कौन सा है, एम्स दिल्ली है। और एम्स दिल्ली में जनरल कैटेगरी में एडमिशन पाने के लिए नीट में कितनी रैंक होनी चाहिए, टॉप 50 में होनी चाहिए। तो टॉप 50 में इस बार मेरे अकॉर्डिंग कितने पे आ सकती है, 700 प्लस पे आ सकती है। यानी इस बार जिन स्टूडेंट्स के 700 मार्क्स होंगे उनको एम्स दिल्ली इजीली मिल जाएगा। ये मेरा एक आइडिया है, ठीक, समझ आ रही बात। अब देखो, अब यहां पे है ना एक बार एक, एक छोटा सा डाउट है। इस बार देखो जो आपकी रैंक आएगी, नीट ने इस बार क्लियर कर दिया कि जो एज वाला क्राइटेरिया था वो खत्म कर दिया गया है। तो इस बार हो सकता है मान लीजिए 710 मार्क्स, मान लीजिए चार स्टूडेंट के आते हैं, तो इन फोर स्टूडेंट्स को सभी को सेम रैंक दे दी जाएगी। जैसे मान लीजिए टेंथ रैंक आई 710 पे और चार स्टूडेंट है सेम मार्क्स पे, तो इन सबको कितनी रैंक मिलेगी, 10 10 10, सबको सेम रैंक मिलेगी। बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? लेकिन एक बात ध्यान रखना भाई, जो एम्स दिल्ली में स्टूडेंट्स जाएंगे ना वो टॉप 50 रैंक के अकॉर्डिंग नहीं जाएंगे, उसमें टोटल 50 स्टूडेंट्स जाएंगे। अब क्राइटेरिया क्या होगा ये एनटीए ने अभी तक डिफाइन नहीं किया है। एक बार एनटीए की तरफ से ऑफिशियल रिजल्ट आ जाए और ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाए, फिर क्या क्राइटेरिया होगा एनटीए का, उस पे मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो अपलोड करूंगा, जिसके लिए आपको bewise classes YouTube channel subscribe करके रखना है। फिर इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट देखो 85 रैंक इस बार कितने मार्क्स पे आ सकती है, 695 पे। लास्ट ईयर कितने पे थी, 700 पे थी। और टॉप 100 में अगर आपको रैंक लाना है तो neet 2021 में मेरे अकॉर्डिंग आपके 690 प्लस मार्क्स होना चाहिए, जबकि लास्ट ईयर कितना था, 698 था। ठीक, फिर इसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट देखो भाई, अगर आपको 150 तक रैंक लाना है तो 685 होना चाहिए, और टॉप 200 में अगर आपको रैंक लाना है तो कितने मार्क्स होना चाहिए, 680 प्लस होना चाहिए। तो ये पॉइंट आपका नोट करने वाला है। क्यों नोट करने वाला है? देखो भाई, अगर हम बात करें ओबीसी कैटेगरी की, और ओबीसी कैटेगरी में अगर आपकी रैंक टॉप 100, टॉप 200 तक आती है तो आप ये मान के चलो आपको इजीली एम्स दिल्ली मिल जाएगा। अब कुछ बच्चे बोलेंगे सर आपने जनरल कैटेगरी का बता दिया, ओबीसी का बता दिया, एससी का कितने पे मिलेगा, एसटी का कितने पे मिलेगा। देखो इसके लिए टॉप 20 कॉलेज की एक सेपरेट वीडियो मैं आपके लिए अपलोड कर चुका हूं, जिसमें मैंने ये बताया था कि कितनी रैंक पे और कितने मार्क्स पे कौन सा कॉलेज मिल जाता है, तो वो वीडियो आप देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छा, इसके अलावा पहले मैंने आपको ये भी बोला था कि आपके लिए एक वीडियो अपलोड करूंगा जिसमें सभी कॉलेजेस की, मैं सभी एम्स कॉलेज की मैं आपको separate category wise cut off बताऊंगा, तो वो भी वीडियो आपके लिए आएगी। कुछ स्टूडेंट्स ये बोल रहे हैं सर स्टेट कोटा और ऑल इंडिया कोटा के अकॉर्डिंग आप ये बताएं कि कौन से स्टेट में कितनी रैंक पे कितने मार्क्स पे हमें कॉलेज मिल सकता है, ताकि हमें काउंसलिंग करने में आसानी हो। तो इस टाइप की बहुत सारी वीडियो आने वाले टाइम में मैं आपके लिए अपलोड करने वाला हूं, तो प्लीज आप bewise classes के दोनों यूट्यूब चैनल, अ, अ, सब्सक्राइब करके रखें और इसके साथ साथ आप Telegram Channel से भी जरूर जुड़े रहें, क्योंकि वहां पे मैं आपके लिए पीडीएफ वगैरह भी अपलोड करता रहता हूं। एक इंपॉर्टेंट पीडीएफ मैंने आपके लिए अपलोड की थी, कौन सी पीडीएफ थी वो मैं लास्ट में डिस्कस करूंगा। अब नेक्स्ट देखो, अगर आपको टॉप 500 में रैंक लाना है तो कितने मार्क्स होने चाहिए? 670 मार्क्स होने चाहिए, जबकि लास्ट ईयर कितना था? 684 था। फिर नेक्स्ट देखो, आपके सामने लिखा 5 टू 600 पे 665 है और 900 तक 655 है और 1200 रैंक तक आपको कितने मार्क्स होने चाहिए? बोलो भाई 650 मार्क्स होने चाहिए। फिर इसके बाद अगर नेक्स्ट हम बात करेंगे भाई 1600 रैंक कितने मार्क्स पे आ सकती है? 645 पे। 2500 रैंक कितने मार्क्स पे आ सकती है? 630 मार्क्स पे। ऐसे ही अगर हम बात करें 5618 मार्क्स पे आ जाएगी। 10000 रैंक कितने मार्क्स पे आएगी? आप ये मान के चलो 595 मार्क्स पे आ जाएगा। और 588 मार्क्स पे neet 2021 में आपकी 12,000 तक रैंक आ सकती है, जबकि 12,000 रैंक लास्ट ईयर कितने मार्क्स पे थी? 620 मार्क्स पे थी। तो इतना डिफरेंस क्यों आ रहा है? क्योंकि आप जानते हैं पेपर अच्छे लेवल का था, लेंथी था, टफ भी था। फिर नेक्स्ट है 15,000 रैंक कितने मार्क्स पे आ सकती है? 570 पे, 20,000 560 पे, 25,000 540 पे। ठीक है भाई। फिर इसके बाद 50,000 रैंक कितने मार्क्स पे आ सकती है? 500 मार्क्स पे। I hope के इस बार आपकी 50,000 रैंक आ सकती है, जबकि लास्ट ईयर कितने पे थी? 550 पे थी। ठीक, तो डिफरेंस देख रहे हैं आप। और जिनके 530 के आसपास मार्क्स आएंगे उनकी रैंक होगी इस बार 30,000 के अराउंड। ठीक, तो I hope के इस बार 530, 535 के अराउंड वेस्ट बंगाल के कॉलेज में जनरल कैटेगरी में एडमिशन मिल सकता है। ठीक, बाकी और स्टेट की भी बताएंगे, अभी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। जैसे अगर मैं ओडिशा की बोलूं तो ओडिशा में मान के चलो 560 के आसपास श्योर है मिल ही जाएगा। जैसे राजस्थान है, हरियाणा है, पंजाब है और बिहार है, यूपी है, इनमें 585 के आसपास मेरे अकॉर्डिंग जनरल कैटेगरी में एडमिशन मिल सकता है। बाकी डिटेल में बात एक अलग एक सेपरेट वीडियो में करेंगे, उसकी टेंशन अभी आपको नहीं लेना है।
फिर नेक्स्ट देखो आपके सामने six sixty thousand rank four eighty पे आ सकता है, seventy thousand four seventy पे और eighty thousand four eighty five पे, ninety thousand four forty five पे और one lakh around four thirty five plus marks तक आ सकती है। तो इतना ही एनालिसिस मैंने आपके लिए किया था और इतना ही काफी है, क्योंकि देखो 1 लाख रैंक के बाद I hope के आपको पता है कि जल आपको गवर्नमेंट एमबीबीएस तो मिलेगा नहीं, इतने मार्क्स तक ऑलमोस्ट सारे गवर्नमेंट एमबीबीएस सीट कवर हो जाती हैं। तो इतने तक मैंने आपको अच्छे से बता दिया। फिर भी अगर आपका कोई डाउट है, आप क्लियर करना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अब देखो मैंने एक बीच में एक बात बोली थी कि मैंने आपके लिए एक इंपॉर्टेंट पीडीएफ अपलोड की है, ठीक, टेलीग्राम चैनल पे। बहुत सारे स्टूडेंट्स को अभी भी पता नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने अभी भी डाउनलोड नहीं की है। देखो मैंने आपके लिए एक स्ट्रेटजी वाली वीडियो बनाई थी, 6 मंथ स्ट्रेटजी का वीडियो बनाया था, जिसको काफी स्टूडेंट्स ने फॉलो किया, जिसे काफी स्टूडेंट्स को बेनिफिट हो रहा है। फिर कुछ स्टूडेंट्स ने कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ये रिक्वेस्ट की थी, सर जैसे लास्ट ईयर आपने वीकली प्लान बताया था कि फिजिक्स के कितने चैप्टर करने हैं, केमिस्ट्री के कितने करने हैं, बायो कितने करने हैं, कौन सी यूनिट को कितना टाइम देना है, कितने क्वेश्चन आ सकते हैं, ऐसी वीडियो हमारे लिए एक अपलोड करें। तो उस टाइम मेरे पास वीडियो अपलोड करने का टाइम नहीं था, इसलिए मैंने क्या किया, पीडीएफ बनाई 6 मंथ की, डेली टाइम टेबल की पीडीएफ बनाई और वो लास्ट तक फर्स्ट मई 2022 तक पूरा टाइम टेबल उसमें आपका लिखा हुआ है। वो पीडीएफ मैंने टेलीग्राम चैनल पे अपलोड कर दी है। अगर अभी तक आपने वो पीडीएफ डाउनलोड नहीं की है, Bewise classes Telegram channel subscribe करें और वहां से फाइल्स में जाके वो पीडीएफ आप जरूर डाउनलोड करें। और आगे के लिए भी आप टेलीग्राम चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि कई बार क्या होता है वीडियो अपलोड नहीं कर पाओ तो टेलीग्राम चैनल के थ्रू आपको इन्फॉर्म किया जाएगा। बात समझ में आ रही है? इसलिए bewise classes YouTube चैनल से भी जुड़े रहें और टेलीग्राम चैनल से भी जुड़े रहें। अब इसके बाद और कौन सी वीडियो आएंगी, जैसे ये हो गई आपकी रैंक वर्सेस मार्क्स की। अब आपकी एम्स की कट ऑफ, भाई जैसे एम्स दिल्ली कट ऑफ तो मैं पहले ही डिस्कस कर, कर चुका हूं टॉप 20 कॉलेज वाली वीडियो में। इसके अलावा अदर एम्स जो हैं, बहुत सारे स्टूडेंट्स एम्स में जाना चाहते हैं, तो एम्स की कट ऑफ क्या हो सकती है, कितने रैंक पे आपको अदर एम्स मिल सकते हैं, एक अलग से सेपरेट वीडियो आएगी। और इसके अलावा स्टेट वाइज, स्टेट वाइज आपकी कट ऑफ क्या रहेगी, जनरल कैटेगरी कितनी होगी, ओबीसी की, ईडब्ल्यूएस की, एससी एसटी की, तो ये सारी वीडियो आपके लिए डिटेल में आने वाली है। प्लीज आप bewise classes दोनों यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करके रखें। और एक रिक्वेस्ट मेरी आपसे ये है कि प्लीज आप वीडियो को शेयर जरूर किया करो, क्योंकि आपको पता है भाई जितना आप शेयर करेंगे उतने ज्यादा स्टूडेंट्स जुड़ेंगे और जितने ज्यादा स्टूडेंट्स जुड़ेंगे उतना ज्यादा मेरा मोटिवेशन बढ़ेगा। तो मेरा जितना ज्यादा मोटिवेशन होगा उतना ही अच्छा काम मैं आपके लिए करूंगा। तो प्लीज शेयर जरूर किया करो। और जो स्टूडेंट्स 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो उनके लिए सारे कोर्सेज, टेस्ट सीरीज है, रैंक बूस्टर कोर्स है, लॉन्ग टर्म कोर्स है, सारे कोर्सेज अब आ चुके हैं। अगर आपको ज्वाइन करना है तो डिस्क्रिप्शन में सभी कोर्सेज का लिंक गिवन है या गिवन नंबर पे आप कॉल करके भी बात कर सकते हैं। Thanks, all the best.